हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari job 24 में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में, जो कि फ्रेंड्स ये वैकेंसीज यहाँ पर जारी की गई हैं आपकी 20 जुलाई की डेट में सब इंस्पेक्टर के पदों। 20 जुलाई की डेट में इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। तो इसका फॉर्म आपको कैसे भरना है, इसका step by step complete process मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फिलहाल जो वैकेंसी जारी की गई है सन sub inspector in Delhi police force centre MSC police force की जो वैकेंसी है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अप्लाई करने के लिए सबसे सबसे पहले आपको S S C dot N I C की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। यदि आप एसएससी की किसी भी वैकेंसी के लिए पहले आपने आवेदन कर रखा है तो उसके लिए आपको यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आईडी आपके पास होगी, पासवर्ड होगा, ठीक है। तो पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर जो कैप्चर कोड दिया हुआ है इसको यहाँ पर सेम टू सेम डाल देने। इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यदि आपको यूजर आईडी पासवर्ड भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पर फॉरगॉट का ऑप्शन भी दिया गया है। यहाँ पर क्लिक करके आप पता कर सकते हैं अपना यूजर आईडी और पासवर्ड। बड़ा आसान तरीका है। और जो नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने पहले एसएससी की वैकेंसी के लिए किसी भी वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं किया है तो उसके लिए यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर क्लिक करके आपकी जो भी जनरल डिटेल्स है डालकर आपको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कैसे करना होता है उसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बताया हुआ है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ से उस वीडियो को देखकर बड़ी आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं। बात करते हैं फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट जो स्टेप ओपन होगा। फिलहाल अभी यहाँ पर जो वैकेंसी का जो रिक्रूटमेंट का अभी अप्लाई करने का जो ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर जो भी इसके जो पुराने जो स्टेप जो यहाँ पर नए स्टेप्स यहाँ पर जारी किए गए हैं एसएससी के ऑफिशियल नोट्स के माध्यम से, उसके माध्यम से आपको बताने वाला हूँ कि आप फॉर्म कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये रहा आपका यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं डेट मेंशन की गई है बाईस को। यहाँ पर इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आप स्टार्ट हो चुका है, यानी कि बाईस जुलाई, बाईस अगस्त, बाईस जुलाई से लेकर पंद्रह अगस्त तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। और फॉर्म करेक्शन आपको सोलह अगस्त से लेकर सत्रह अगस्त तक अपने फॉर्म में संशोधन कर पाएंगे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर देखते हैं वैकेंसी कौन कौन से पदों पर वैकेंसी है। तो इसमें सब इंस्पेक्टर जीडी की सीएपीएफ में पोस्ट है, sub inspector sub inspector executive male female की दिल्ली पुलिस में पोस्ट है। और नेक्स्ट टेंटेटिव वैकेंसी की जानकारी भी यहाँ पर दी गई है, कितने पदों पर यहाँ पर वैकेंसी करवाई जा रही है।
तो फ्रेंड्स, फॉर्म अप्लाई करने के जैसे आप यहाँ पर जो रिक्रूटमेंट का पोर्टल माई नोटिफिकेशन लेटेस्ट नोटिफिकेशन के अंदर क्लिक करेंगे और इसके बाद अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म ये ओपन हो जाएगा। कुछ डिटेल्स आपके जो नेम है आपके रजिस्ट्रेशन नंबर से ऑटोमेटिकली आ जाएगी। इसके बाद आपका इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती है चौदहवें पॉइंट का, क्योंकि बाकी की इन्फॉर्मेशन पहले से आ जाएगी, जिसमें बोला गया है कि do you belong caste not included centre list of OBC but notify OBC by government of NCT of Delhi, यानी कि आपको यहाँ पर जो वैकेंसी की सेंट्रल लिस्ट से आपको ओबीसी से आप यदि बिलोंग करते हैं तो यदि आप ओबीसी से अप्लाई करना चाहते हैं एनसीटी में तो आप इसमें यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। और यदि आप यहाँ पर trust OBC for SI in Delhi police Jan and other post, ठीक है, यानी कि आपको यहाँ पर जो पोस्ट जारी की गई उसमें ओबीसी से आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पर जो भी अदर पोस्ट है उसमें जनरल के अंतर्गत आप करना चाहते हैं तो जनरल सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको नो वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद पंद्रह पॉइंट में भी यहाँ पर वही सेम डिटेल्स दी गई हैं, तो यस या नो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर दिल्ली डिपार्टमेंट पुलिस के आपके डिपार्टमेंट है तो आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज नो कर लेना है। यदि आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर डिपार्टमेंट का जो है जो do you department candidate of Delhi, तो आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज आपको नो कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर नो नो वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो ये ऑप्शन आपका बंद रहेगा और ये ओपन नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपको यहाँ पर एनसीसी कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। यदि एनसीसी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर यस वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। एनसीसी सर्टिफिकेट किस प्रकार का आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, उसके बाद सर्टिफिकेट को दोबारा यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। नहीं है तो आप यहाँ पर नो वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है, बाकी के ऑप्शन आपके यहाँ पर ओपन नहीं होंगे, ठीक है। नेक्स्ट जिसमें आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर आपको सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले आपका जो भी नज़दीकी एग्जाम सेंटर है यहाँ से आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। सेकंड, थर्ड, इस तरह से तीन सेंटर आपको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। इसके बाद ई एक्स सर्विसमैन है तो आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, और यदि हैं तो आप यहाँ पर उसकी ई एक्स सर्विसमैन की डिटेल्स आपको यहाँ पर देनी होगी, जो कि आपके यहाँ पर ज्वाइनिंग डेट क्या है और इसका डिस्चार्ज डेट क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर लिंक और सर्विस ऑन पोस्ट, ठीक है, यानी कि पोस्ट में कब तक आपने यहाँ पर सर्विस की है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। अदरवाइज आपको यहाँ पर नहीं है तो एक सर्विस नहीं है तो आपको यहाँ पर नो वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, बाकी के ऑप्शन आपके लिए यहाँ पर बंद रहेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है जिसमें E ex serviceman already civil post के लिए पहले से ही आपको बेनिफिट मिल चुका है तो आप यहाँ पर येस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पर उसकी ज्वाइनिंग डेट आपको यहाँ पर देनी होगी, अदरवाइज आपको यहाँ पर नो वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करेंगे तो ये ऑप्शन आपके लिए बंद रहेगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर special quota E S M of Delhi में आपको यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप यहाँ पर येस वाले ऑप्शन ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज नो सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद यदि आपकी एज छूट लेना चाहते हैं, अपर एज हो, हो चुकी हैं, ठीक है, तो अपर एज में छूट लेने के लिए आपको यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर जो भी किसी भी प्रकार का जो एज रिलेशन लेना चाहते हैं वो अपनी जो कैटेगरी है उसके हिसाब से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको एज में छूट मिल जाएगी। यदि आपकी एज अपर एज नहीं हो रही है तो आपको यहाँ पर नो वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपकी हाईएस्ट जो भी क्वालिफिकेशन है वहाँ यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद क्वालिफाई जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है इसमें आपको ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि इसमें जो क्वालिफाई क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन मांगी गई है। इसके बाद आपको यहाँ पर एजुकेशन डिटेल्स आपने यहाँ पर ग्रेजुएशन सेलेक्ट की है तो ग्रेजुएशन की डिटेल्स आपको यहाँ पर डालनी होगी, जिसकी आपको स्टेटस में पास पासिंग ईयर्स आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको कौन सी यूनिवर्सिटी से बोर्ड से आपने पास किया है, बोर्ड का नेम आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, स्टेट का नाम आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यूनिवर्सिटी का नेम आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है, आपका रोल नंबर डालना है। यदि आपकी परसेंटेज है तो परसेंटेज यहाँ पर डाल देना है, यदि सी जी पी है तो सी जी पी आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। यदि आप परसेंटेज डालेंगे तो परसेंटेज डालने के बाद यहाँ पर इसको भर देंगे और इसको खाली छोड़ देंगे। यदि सी जी पी है तो सी जी पी भर देंगे और परसेंटेज को खाली छोड़ देंगे, ठीक है। इसके बाद आपकी ये ऑप्शन दिया गया है कि आपको एसएससी की जो भी इन्फॉर्मेशन है आप देना चाहते हैं अपनी, तो एसएससी को यहाँ पर देने के लिए येस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद एसएससी की जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी तो आपको सेंड कर दी जाएगी जॉब से रिलेटेड, ठीक है। नहीं तो अदरवाइज नो वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, इसमें आपके कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाले फॉर्म में, ठीक है। इसके बाद आपका एड्रेस सेक्शन आता है, जिसमें आपका एड्रेस आपको अच्छी तरह से डाल देना है, जिसमें आपका स्टेट डालना होगा, district, pin code, permanent address आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। स्टेट आपको यहाँ पर फिर डालना, पिन कोड डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी आपको इस तरह से चेकआउट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद फोटो साइन आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, ठीक है। फोटो का साइज आपको यहाँ पर रखना होगा 20 से 50 के बी के बीच में आपको यहाँ पर फोटो का साइज होना चाहिए, और जे आपको यहाँ पर साइन का साइज 10 से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। दोनों को आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। अपलोड करने के लिए यहाँ पर चूज फाइल का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से आपको फ़ोटो को अपलोड कर लेना है, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पर येस वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आपने 2023 अप्रैल 2023 से पहले का आपका यहाँ पर फोटो नहीं होना चाहिए, इसके बाद का ही होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट है यहाँ पर देख सकते हैं डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाएगा। डिक्लेरेशन में आपको यहाँ पर देख सकते हैं I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जो कैप्चर कोड लिखा है इसको सेम टू सेम यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके फॉर्म का पूरा का पूरा प्रीव्यू आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसको अच्छी तरह से चेकआउट कर लेना है। चेक करने के बाद ही आपको फाइनल सबमिट करना है, ठीक है। फाइनल सबमिट करने के बाद यदि आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपकी कोई भी फीस नहीं लगेगी, आपका सबमिट हो जाएगा, ठीक है। यदि आप ओबीसी जनरल से बिलोंग करते हैं तो सबमिट करने से पहले आपका यहाँ पर फीस लगेगी, उसके बाद आपका फॉर्म सबमिट होगा। तो इस तरह से यहाँ पर फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है। जैसे इसका यहाँ पर लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो मैं उसका प्रोसेस भी आपको मोबाइल से करके दिखा दूंगा। तो वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको एसएससी की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको लगातार मिलती रहेगी। और कोई भी डाउट कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।